श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, कैसे हूँ? आशा करते हैं कि आप सब स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। दर्शकों, आज हम आप लोगों को हल्दी से जुड़े कई उपाय बताने जा रहे हैं, जिन उपायों को कर आप अपनी निर्धनता को दूर कर सकते हैं। दर्शकों, भला कौन नहीं चाहता है कि उसकी धन की अलमारी हमेशा रुपए पैसों से भरी रहे और उसे कभी भी किसी बात की कमी ना हो। लेकिन कई बार कुछ लोगों को भरपूर मेहनत करने के बाद भी सफलता नहीं मिलती है। ऐसे में लोगों के लिए हम आज इस वीडियो में कई प्रकार के खास उपाय बताने जा रहे हैं, जो कि आपको धन के मामले में लाभकारी साबित होंगे। साथ ही कुछ लोग घर की तिजोरी या फिर धन के स्थानों को ऐसे ही खाली छोड़ देते हैं, लेकिन वास्तव में यह सही नहीं माना जाता है। कहते हैं कि तिजोरी में पैसों के साथ ही ये पांच चीज़ें ज़रूर रखी होनी चाहिए। ऐसा करने से माता लक्ष्मी की कृपा आप सब पर हमेशा बनी रहती है। ऐसे में दोस्तों, पहला उपाय है, माता लक्ष्मी को पीली कौड़ी बेहद प्रिय मानी जाती है। ऐसे में कहते हैं कि इसे धन की अलमारी में जरूर रखना चाहिए। वैसे तो पीली कौड़ियाँ दीपावली या फिर धनतेरस की पूजा में चढ़ाई जाती हैं, मगर अनावश्यक धन ना करने के लिए धन की अलमारी में रखने से इनको सबसे बड़ा लाभ मिलता है। लेकिन आप इसे किसी भी शुक्रवार या फिर पूर्णिमा को भी अपनी अलमारी में रख सकते हैं। दोस्तों, दूसरा उपाय है, कहते हैं कि धार्मिक कार्यों में हल्दी का प्रयोग बेहद शुभ माना जाता है। हल्दी की एकमात्र गांठ आपकी आर्थिक तंगी को दूर कर सकती है। दर्शकों, आपको करना यह है कि गुरुवार या फिर शुक्रवार को एक हल्दी की गांठ लेकर लाल या पीले कपड़े में बांधकर अलमारी में धन के साथ रख देनी है। ऐसा करने से आपको आपके ऊपर माँ लक्ष्मी की कृपा बनी रहेगी और धन समृद्धि की कभी भी कमी नहीं होगी। दर्शकों, तीसरा उपाय है, माँ लक्ष्मी को लाल रंग का कपड़ा बेहद प्रिय होता है। अपने धन के स्थान में लाल रंग के कपड़े में ग्यारह सिक्के या फिर इक्कीस रुपये बांध कर जरूर रखें और फिर किसी शुभ दिन जैसे शरद पूर्णिमा, धनतेरस, दीपावली या शुक्रवार इस लाल रंग के कपड़े को बदल दे और इसमें रखे धन को दान करने का निर्णय करे और अन्य कोई नया कपड़ा रख दे। इससे माता लक्ष्मी का लाभ प्राप्त होता है। दर्शकों, दूसरा उपाय है कि किसी भी शुक्रवार के दिन या फिर किसी भी गुरुवार के दिन आप अपने घर में रसोई घर में जो धनिए का डिब्बा है, उस धनिए के डिब्बे में एक सिक्का अवश्य रखें और साथ ही चाहें तो सिक्के के साथ आप एक इलायची भी अवश्य रखें। दर्शकों, कहा जाता है कि ऐसा करने से माता लक्ष्मी का लाभ प्राप्त होता है, साथ ही माता लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त होता है, गरीबी निर्धनता हमेशा के लिए समाप्त हो जाती है। ऐसे में ये जो उपाय है वास्तव में बड़ा ही कारगरी है। दर्शकों, चौथा उपाय है, मान्यता है कि भगवान विष्णु के हाथों में शोभा बढ़ाने वाला और माँ लक्ष्मी का आसान माने जाने वाला कमल का फूल धन के स्थानों में रखना बेहद शुभ होता है। कहा जाता है कि माता लक्ष्मी को कमल का फूल बेहद प्रिय होता है, इसलिए माँ लक्ष्मी की पूजा में कमल का फूल जरूर चढ़ाए और फिर इसे अपने घर की तिजोरी में रख दे। अगर रखने के बाद यह फूल सूख जाए तो फिर इसे तुरंत ही बदले। ऐसा करने से आपके धन में वृद्धि होगी, माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त होगा और माँ लक्ष्मी प्रसन्न भी होगी। ऐसे में दर्शकों, किसी भी शुक्रवार के दिन या फिर किसी भी गुरुवार के दिन एक हल्दी की गांठ ले और अपने जीवन की तमाम जो भी समस्या आ रही हैं, धन संबंधित अगर समस्या है तो उस हल्दी की गांठ में एक लाल जो डोरा आता है, धागा आता है, उस धागे की आपको गांठ देनी है आठ और अपने हल्दी के डिब्बे में रख देनी है। इस कार्य को करने से भी लाभ की प्राप्ति होती है। ऐसे में आप अवश्य कीजिएगा। तो दर्शकों, यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा और मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। धन्यवाद जी, नमस्कार।